नमस्कार दोस्तों, Rail Path चैनल पे फिर से एक नए वीडियो के साथ आपका स्वागत है। मैं आपका दोस्त प्रवीण सर और आज डिस्कस करेंगे राजभाषा के पार्ट थर्ड के बारे में। दोस्तों, अगर पार्ट वन और पार्ट टू आप नहीं देखे हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, जिससे आप पार्ट वन और पार्ट टू भी देख सकेंगे। दोस्तों, ये राजभाषा का बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आप ये राजभाषा का क्वेश्चन याद कर लेते हैं तो आपको इससे बाहर डिपार्टमेंट एग्जाम में आ ही नहीं सकता है। तो दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल नोटिफिकेशन ऑन कर ले, जिससे नए आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो मैं अब क्वेश्चन के ऊपर लेकर चलता हूँ। संसदीय राजभाषा समिति में कुल कितने सदस्य होते हैं? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा कुल तीस सदस्य, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। संसदीय राजभाषा समिति अपना प्रतिवेदन किसे प्रस्तुत करती है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति को, यानी आंसर बी हो जाएगा। यूनिकोड मानक से किन भाषाओं को इनोड किया जा सकता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा हिंदी, अंग्रेजी और भारतीय भाषाओं को। इसमें आंसर हो जाएगा सभी भाषाएं, आंसर सी हो जाएगा। यूनिकोड कौन सा मानक है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका हो जाएगा अंतर्राष्ट्रीय मानक, यानी आंसर इसका बी हो जाएगा। राजभाषा आयोग अपनी सिफारिशें किसे प्रस्तुत करती है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति को, यानी आंसर बी हो जाएगा। राजभाषा विभाग की त्रैमासिक गृह पत्रिका का नाम क्या है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा राजभाषा भारती, यानी आंसर ए हो जाएगा। जर्नल और मानक संदर्भ पुस्तकों को छोड़कर पुस्तकालय के कुल अनुदान का कितना प्रतिशत हिंदी पुस्तकों को खरीद पर खर्च किया जा सकता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा पचास प्रतिशत, यानी आंसर डी हो जाएगा। अभी तक संसदीय राजभाषा समिति की रिपोर्ट कितने खंडों में जारी हो चुकी है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा नौ, यानी आंसर ए हो जाएगा।
राजभाषा आयोग अपनी सिफारिशें किसे प्रस्तुत करता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति को, यानी आंसर सी हो जाएगा। कोयल किसकी गृह पत्रिका है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा कोयला मंत्रालय को, यानी आंसर ए हो जाएगा। पहला राजभाषा आयोग कब गठित हुआ? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा 1955 में, यानी आंसर बी हो जाएगा। पहली संसदीय राजभाषा समिति कब गठित की गई? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ सत्तावन में, यानी आंसर ए हो जाएगा। संसदीय राजभाषा समिति के प्रतिवेदन पर राष्ट्रपति जी का पहला आदेश कब जारी हुआ? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा 1960 ईस्वी में, यानी आंसर डी हो जाएगा। राजभाषा आयोग के सदस्यों को कौन नियुक्त करता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति, यानी आंसर ए हो जाएगा। राजभाषा आयोग की सिफारिशों की परीक्षा कौन करता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा संसदीय राजभाषा समिति, यानी आंसर इसका सी हो जाएगा। राष्ट्रपति किसके प्रतिवेदन के आधार पर आदेश जारी करता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा संसदीय राजभाषा समिति का, यानी आंसर डी हो जाएगा। संसदीय राजभाषा समिति का नौवां प्रतिवेदन कब जारी हुआ? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा 2011 में, यानी आंसर बी हो जाएगा। संविधान के अनुच्छेद 348 के अनुसार संसद या विधानमंडल द्वारा बनाए गए सभी नियमों, विनियमों और उप विधियों के प्राधिकृत पाठ किस भाषा में होंगे? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा अंग्रेजी, यानी आंसर ए हो जाएगा। संसदीय राजभाषा समिति के कितने प्रतिवेदनों पर राष्ट्रपति के आदेश जारी हो चुके हैं? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा आठ, यानी आंसर ए हो जाएगा। राजभाषा आयोग का गठन कौन करता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति, यानी आंसर डी हो जाएगा। राजभाषा अधिनियम की धारा चार तीन के अंतर्गत संसदीय राजभाषा समिति का प्रतिवेदन संसद के किस सदन में रखा जाता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा लोकसभा और राज्यसभा दोनों सदनों में, यानी आंसर इसका सी हो जाएगा। राजभाषा अधिनियम की धारा आठ की शक्तियां का उपयोग कर केंद्र सरकार ने क्या जारी किया? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा राजभाषा नियम 1976, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। परंपरा के अनुसार संसदीय राजभाषा समिति के सदस्यों द्वारा किसे अध्यक्ष चुना जाता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा गृह मंत्री को, यानी आंसर इसका डी हो जाएगा। बीजी खैर किसके प्रथम अध्यक्ष बने? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा राजभाषा आयोग, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। पहली संसदीय राजभाषा समिति की रिपोर्ट राष्ट्रपति को कब प्रस्तुत की गई? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ उनसठ में, यानी आंसर इसका डी हो जाएगा। राजभाषा संकल्प संसद के दोनों सदनों द्वारा कब पारित की गई? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ अड़सठ में, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। संविधान सभा ने हिंदी को संघ की राजभाषा के रूप में कब स्वीकार किया? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। चौदह सितंबर को राजभाषा दिवस मनाने की शुरुआत कब से हुई? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? उन्नीस सौ उनचास से, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा दस जनवरी को, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। प्रथम विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन कहाँ हुआ? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा नागपुर में, यानी आंसर ए हो जाएगा। पहला विश्व हिंदी सम्मेलन कब आयोजित हुआ? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ पचहत्तर में, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। विश्व हिंदी सचिवालय किस देश में स्थित है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा मॉरिशस, यानी इसका आंसर डी हो जाएगा। विश्व में लगभग कितनी भाषाएं बोली जाती है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा अट्ठाईस सौ, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। तमिल, तेलुगु, मलयालम और कन्नड़ भाषाएं किस भाषा परिवार से निकलती है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा द्रविड़, यानी आंसर सी हो जाएगा। निम्नलिखित भाषा में से किसकी लिपि देवनागरी है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा हिंदी, मराठी और नेपाली, तीनों का इसका आंसर डी हो जाएगा। द्रविड़ कुल को छोड़कर भारत की सभी भाषाओं का विकास किस भाषा से हुआ है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा अपभ्रंश से, यानी आंसर ए हो जाएगा। खड़ी बोली कहाँ बोली जाती है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा दिल्ली, मेरठ, सहारनपुर, यानी सभी। इसका आंसर डी हो जाएगा। बोलने वालों की संख्या के अनुसार विश्व में हिंदी का क्या स्थान है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा दूसरा, यानी आंसर बी हो जाएगा। इनमें से किसने ब्रजभाषा में साहित्य की रचना की है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा सूरदास, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। इनमें से किसकी रचना अवधी भाषा में लिखी गई है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तुलसीदास और मोहम्मद जायसी, ये दोनों का, इसका आंसर सी हो जाएगा। इनमें से कौन सी रचना खड़ी बोली की है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा साकेत, प्रिय प्रवास, कामायनी, इनमें से सभी हो जाएगा, यानी इसका आंसर डी हो जाएगा। खड़ी बोली के प्रथम प्रसिद्ध कवि कौन थे? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा अमीर खुसरो, यानी इसका आंसर डी हो जाएगा। भारतीय भाषाओं की उत्पत्ति मूलतः किस प्राचीन भाषा से हुई है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा संस्कृत भाषा से, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। विश्व हिंदी दिवस 10 जनवरी को मनाया जाता है क्योंकि इस दिन डैश, तो इस दिन क्या हुआ था? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा पहला विश्व हिंदी सम्मेलन आयोजित हुआ था, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय किस देश में है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा भारत में, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय किस शहर में है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा वर्धा में, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। यूनिकोड के प्रयोग से क्या लाभ है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा एक रूपता, कंप्यूटर पर हिंदी कार्यों में आसानी, हिंदी में बनी फाइलों का आदान प्रदान, यानी इसमें से सभी इसका आंसर हो जाएगा, यानी डी आंसर हो जाएगा। यूनिकोड कितने करेक्टरों के लिए कोड पॉइंट उपलब्ध कराता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा पैंसठ पाँच सौ छत्तीस, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। यूनिकोड इनकोडिंग के लिए कितने बिट का प्रयोग करता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा सोलह बिट, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। कंप्यूटर पर हिंदी में कार्य करने के लिए कौन-कौन से कीबोर्ड लेआउट विकल्प है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा इनक्रिप्ट, रेमिंगटन, फोनेटिक, उपरोक्त में से सभी, इसका आंसर डी हो जाएगा।
इनक्रिप्ट कीबोर्ड लेआउट को डीओई द्वारा कब स्टैंडर्डाइज किया गया है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा 1986 में, यानी इसका आंसर ये हो जाएगा। विश्व हिंदी सचिवालय की स्थापना कब हुई? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा 2008 में, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। यूनिकोड इनकोडिंग के लिए कितने बाइट का प्रयोग करता है? तो इसका आंसर हो जाएगा दो बाइट का, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। किस देश में विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन दो बार हो चुका है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा मॉरिशस में, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। भारत के अलावा किस देश में विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन दो बार हो चुका है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा मॉरिशस, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। अब तक कुल कितने विश्व हिंदी सम्मेलनों का आयोजन हो चुका है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा नौ बार, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। विश्व हिंदी सचिवालय किस देश में स्थित है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा मॉरिशस में, यानी इसका आंसर डी हो जाएगा। दस जनवरी को विश्व हिंदी दिवस मनाने की शुरुआत किस वर्ष से हुई? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा 2006 से, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। वर्ष 2014 में कौन सा विश्व हिंदी दिवस मनाया गया? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा नौवां, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। देवनागरी लिपि में वर्णमाला में कुल वर्णों की संख्या कितनी है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा बावन, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। मानक हिंदी वर्णमाला में स्वरों की संख्या कितनी है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ग्यारह, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। विश्व की सबसे वैज्ञानिक लिपि कौन सी है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा देवनागरी, यानी इसका आंसर डी हो जाएगा। विश्व की सबसे वैज्ञानिक भाषा कौन सी है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा हिंदी, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। उर्दू भाषा की अधिकृत लिपि कौन सी है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा फारसी, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। मानक देवनागरी लिपि में मूलतः व्यंजनों की कुल संख्या कितनी है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा पैंतीस, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। मानक हिंदी वर्णमाला में स्वर एवं मूल व्यंजनों की कुल संख्या कितनी है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा इक्यावन। देवनागरी लिपि में संयुक्त व्यंजनों की कुल संख्या कितनी है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा चार, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। देवनागरी लिपि में उच्चारण की दृष्टि से कौन से नए व्यंजनों का जन्म हुआ है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ड़ और ढ का, इसका आंसर सी हो जाएगा। भारत की किस संस्थान ने देवनागरी लिपि का मानकीकरण किया है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा भारतीय मानक ब्यूरो, यानी इसका आंसर ये हो जाएगा। देवनागरी लिपि का विकास किस लिपि से हुआ है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ब्राह्मी लिपि, यानी इसका आंसर ये हो जाएगा। हिंदी भाषा में निम्नलिखित में से कौन से संयुक्त व्यंजन है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा छ, त्र, ज्ञ और स्र, यानी सभी हो जाएगा। इसका आंसर डी हो जाएगा। भारतीय मानक ब्यूरो BIS द्वारा जारी IS ये मानक संख्या है, मानक किस से संबंधित है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा देवनागरी लिपि तथा हिंदी वर्तनी से, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। हिंदी भाषा में क, ख, ग और ज वर्ण किस भाषा से लिए गए? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा अरबी और फारसी, इसका आंसर बी हो जाएगा। हिंदी भाषा में फ और अ वर्ण किस भाषा से लिए गए? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा अंग्रेजी से, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। संस्कृत भाषा में प्रयुक्त कौन से स्वरों को हिंदी की मानक वर्णमाला के स्थान नहीं दिया गया? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा री, ली और ली, इनमें से सभी, इसका आंसर डी हो जाएगा। कौन सा कीबोर्ड भारतीय मानक ब्यूरो द्वारा मानक माना गया? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा इनक्रिप्ट, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। भारतीय मानक ब्यूरो ने देवनागरी लिपि तथा हिंदी वर्तनी का मानक रूप जारी कब किया? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा 2012 में, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। यूनिकोड में हिंदी का कौन सा फॉन्ट प्रयोग में लाया जाता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा मंगल, यानी इसका आंसर ये हो जाएगा। केंद्र सरकार ने राजभाषा विभाग की स्थापना कब की है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा 1975 में, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। केंद्रीय हिंदी समिति का अध्यक्ष कौन होता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा प्रधानमंत्री, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा।
हिंदी सलाहकार समिति का अध्यक्ष कौन होता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा मंत्री, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। केंद्रीय राजभाषा कार्यान्वयन समिति का अध्यक्ष कौन होता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा सचिव राजभाषा, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। विभागीय राजभाषा कार्यान्वयन समिति का अध्यक्ष कौन होता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा मंत्रालय विभाग के संयुक्त सचिव, यानी इसका आंसर डी हो जाएगा। नगर राजभाषा कार्यान्वयन समिति का अध्यक्ष कौन होता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा सरकारी संस्थानों के वरिष्ठतम प्रमुख, यानी इसका आंसर डी हो जाएगा। इंडिक इनपुट टूल्स से कौन सी भाषा में लिखा जा सकता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा हिंदी, पंजाबी और गुजराती। इसका आंसर सभी हो जाएगा, यानी इसका आंसर डी हो जाएगा। इनमें से कौन सा हिंदी लिखने का सॉफ्टवेयर यूनिकोड समर्पित है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा Google input tools, Indic input tools, Indic input tools two, यानी ये सभी इसका आंसर हो जाएगा, यानी इसका आंसर डी हो जाएगा। आशा करता हूं दोस्तों आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दें, जिससे नए आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। और इससे भी अगर ज़्यादा अच्छा लगता है तो आप अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, जिससे उनको भी यह बेनिफिट हो। धन्यवाद दोस्तों।